नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Supreme court में Bihar B.Ed अभ्यर्थियों की रीट याचिका हुई स्वीकार, इस दिन होगी सुनवाई। राज्य के इन चार जिलों में एक लाख से अधिक बच्चों के नाम कटे। सड़क निर्माण में लगे कामगारों को मिलेगी अधिक मजदूरी। Actor Vindu dara singh ने बिहार आने पर जताई खुशी, राजनीति में एंट्री पर कहा ये। भारतीय टीम की बड़ी कमी को रोहित शर्मा ने किया खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Supreme court में Bihar B.Ed अभ्यर्थियों की रीट याचिका हुई स्वीकार, इस दिन होगी सुनवाई। बिहार प्रारंभिक युवा शिक्षक संघ के अध्यक्ष और याचिकाकर्ता दीपांकर गौरव के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि Supreme court की ओर से B.Ed अभ्यर्थियों की रीट याचिका को दायर कर दिया गया है। बता दें कि उनका कहना है कि नोटिफिकेशन में ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई थी कि प्रारंभिक में उन्हें मौका नहीं दिया जाएगा। खेल के बीच में खेल का नियम बदलना गलत है, इसलिए हमारे द्वारा Supreme court का दरवाजा खटखटाया गया। हमने कोर्ट से अपील की है कि इस बहाली में B.Ed योग्यताधारियों को मौका अवश्य मिले। उन्होंने बताया कि इस मामले में Supreme court के द्वारा तीन नवंबर दो हज़ार तेईस को सुनवाई की तारीख निर्धारित की गई है। बिहार के इन शहरों की हवा हुई जहरीली। बिहार के कई शहरों में हवा जहरीली होते जा रही है, जिसमें सबसे बुरा हाल बिहार की राजधानी पटना का है। मालूम हो कि तीस अक्टूबर यानी कि आज पटना के मुरादपुर में ए क्यू आई तीन सौ और सामानपुरा में दो सौ नवासी दर्ज किया गया। इसके अलावा पूर्णिया में भी वायु गुणवत्ता सूचकांक तीन सौ पहुंच गया है। वहीं मुजफ्फरपुर में ए क्यू आई दो सौ पच्चीस, भागलपुर में दो सौ संतावन, बेगूसराय में दो सौ अड़सठ, कटिहार में दो सौ पैंतालीस और मोतिहारी में दो सौ सत्रह वायु गुणवत्ता सूचकांक पहुंच चुका है। ऐसे में यह आशंका जताई जा रही है कि आने वाले दिनों में धुंध बढ़ने के साथ साथ ए क्यू आई यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स के लेवल में और भी बढ़ोतरी हो सकती है। मालूम हो कि राज्य में बढ़ते वायु प्रदूषण को देखते हुए बिहार राज्य प्रदूषण बोर्ड के द्वारा चार शहरों में आतिशबाजी पर भी बैन लगा दिया गया है, क्योंकि पटाखे फूटने से वायु प्रदूषण की स्थिति और भी खराब हो सकती है। राज्य के इन चार जिलों में एक लाख से अधिक बच्चों के नाम कटे। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा दिए गए निर्देश पर लगातार कई दिनों तक बिना किसी सूचना के स्कूल से गायब रहने वाले छात्रों पर कार्रवाई करते हुए उनके नाम को स्कूल से काटे जा रहे हैं। पिछले दो महीने में बाईस लाख से अधिक बच्चों का स्कूल से नाम काटा जा चुका है। वहीं राज्य में ऐसे चार जिले हैं जहां एक लाख से अधिक बच्चों के नाम स्कूल से काटे गए हैं, जिसमें पूर्वी चंपारण, पश्चिम चंपारण, वैशाली और मुजफ्फरपुर जिला शामिल है। बता दें कि पूर्वी चंपारण में एक दशमलव चार तीन लाख बच्चों के नाम स्कूल से काटे गए हैं, तो वहीं पश्चिम चंपारण में एक दशमलव तीन पाँच लाख, वैशाली में एक दशमलव एक शून्य लाख और मुजफ्फरपुर जिले में एक दशमलव शून्य चार लाख बच्चों के नाम स्कूल से काटे गए हैं। चिड़ियाघर में महिलाओं को मिलने वाली है ये नई सुविधा।
बिहार की राजधानी पटना में स्थित संजय गांधी जैविक उद्यान में घूमने आने वाली महिलाओं को एक नई सुविधा मिलने वाली है। दरअसल अब महिलाओं को बहुत जल्द ही चिड़ियाघर में बच्चों को स्तनपान कराने के लिए सुरक्षित जगह मिलेगी और इसके साथ ही बच्चों के पैम्पर्स या कपड़ा बदलने की भी सुविधा मिलेगी। बता दें कि एक नवंबर गेट के पास 15 दिसंबर तक बेबी केयर एवं फीडिंग सेंटर की स्थापना की जाएगी। इसके लिए Delhi central zoo authority of India की अनुमति मिल गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चिड़ियाघर में एक दिन में औसतन 6000 से अधिक विजिटर्स पहुंचते हैं, जिसमें 500 से अधिक महिलाएं होती हैं जो अपने बच्चों को लेकर जू में भ्रमण करती हैं। ऐसे में उनको किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसको लेकर यह निर्णय लिया गया है। राज्य में डेंगू के 355 नए मरीज मिले। बिहार में डेंगू का प्रकोप बढ़ता ही जा रहा है। इसको देखते हुए स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि बीते दिन राज्य में डेंगू के कुल 355 नए मरीज मिले हैं, जिसमें सबसे अधिक बिहार की राजधानी पटना से एक सौ बहत्तर मरीज सामने आए हैं। अब इसी के साथ पटना में डेंगू पीड़ित मरीजों की कुल संख्या छह हजार दो सौ सत्तावन तक पहुंच गई है। वहीं राज्य में डेंगू के कुल मामलों की संख्या पंद्रह हजार चार पर पहुंच गई। बता दें कि राज्य के बारह अस्पतालों में दो सौ सत्तर डेंगू मरीज भर्ती हैं। बता दें कि डेंगू मरीजों की संख्या को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग की तरफ से राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों में डेंगू वार्ड बनाए गए हैं, जिसमें बड़ी संख्या में मरीज भर्ती है। मालूम हो कि सभी सरकारी अस्पतालों में जांच की सुविधा निःशुल्क है। राज्य के 306 D.El.Ed कॉलेजों में दाखिले के लिए आवेदन की हुई शुरुआत। आज यानी कि 30 अक्टूबर से राज्य के 306 D.El.Ed कॉलेजों में 24,000 सीटों पर सत्र 2023 से 25 के लिए DELED संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023 में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए दाखिला प्रक्रिया की शुरुआत हो गई है। बता दें कि नामांकन के लिए बिहार बोर्ड के द्वारा 24,000 सीटों की सूची जारी की गई है। ऐसे में अभ्यर्थियों को नामांकन लेने के लिए कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा, जिसके बाद बोर्ड के द्वारा स्कोर बोर्ड में रैंक, आरक्षण कोटि तथा कॉलेज विकल्प के आधार पर सूची जारी किया जाएगा, जिसमें पहली सूची ग्यारह नवंबर को जारी की जाएगी। इसके आधार पर 13 से 18 नवंबर तक नामांकन होगा। वहीं दूसरी सूची 26 नवंबर को जारी की जाएगी और उसके आधार पर नामांकन 28 और 29 नवंबर को होगा, जिसके बाद तीसरी सूची 1 दिसंबर को जारी होगी और उसके आधार पर 2 से 4 दिसंबर तक नामांकन प्रक्रिया चलेगी। Actor Vindu dara singh ने बिहार आने पर जताई खुशी, राजनीति में एंट्री पर कहा ये। बॉलीवुड Actor Vindu dara singh के द्वारा बिहार पहुंचने के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए अपने बिहार आने को लेकर कहा गया कि उन्हें बिहार आकर बहुत अच्छा लगा। बिहार में लोग बहुत प्यार से मिलते हैं और बहुत अच्छी तरह से सेवा करते हैं। मैं यहाँ लिट्टी चोखा खाना चाहता था, लेकिन समय की कमी रहने के कारण यह मौका नहीं मिला। बता दें कि यह इस दौरान एक्टर ने पटना साहिब गुरुद्वारा में मत्था भी टेका। यहाँ के लोगों ने मेरा दिल जीत लिया। इसके साथ ही उन्होंने राजनीति में अपनी एंट्री को लेकर कहा कि बीजेपी कहेगी तो मैं राजनीति में आऊंगा, बीजेपी से मेरा पुराना रास्ता है, मैं ऑटोमेटिक उस पार्टी से जुड़ा हुआ हूं। इसके अलावा उन्होंने यह भी बताया कि वह एक भोजपुरी फिल्म में भी काम कर चुके हैं और अगर आगे उन्हें मौका मिलता है तो वह दोबारा भी भोजपुरी फिल्म में काम करेंगे।
Scorpio से बियर की खेप बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी इनसे जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि उत्पाद विभाग की ओर से इन पर नकेल कसने के लिए जीतोड़ कोशिश की जा रही। बता दें कि ताजा मामला गया का है, जहां उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा बाराचट्टी थाना क्षेत्र अंतर्गत भलुआ चट्टी नेशनल हाईवे पर काले रंग के Scorpio जो दिल्ली के नंबर से थी, उससे तेरह कार्टून में रखे तीन सौ बारह बोतल बियर को बरामद किया गया है। और साथ ही इस दौरान टीम के द्वारा एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान जिले के मोहनपुर के सनोज कुमार के रूप में की गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी मामले में सहायक उत्पाद आयुक्त प्रेम प्रकाश के द्वारा दी गई है। सड़क निर्माण में लगे कामगारों को मिलेगी अधिक मजदूरी। राज्य स्तरीय अनुसूचित दर निर्धारण समिति की ओर से लिए गए निर्णय के बाद पथ निर्माण विभाग की ओर से अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि वैसे कामगारों की मजदूरी दर में वृद्धि होगी जो सड़क निर्माण में लगे हैं। बता दें कि सरकार के द्वारा इस लिए गए इस निर्णय से सड़क निर्माण में बहत्तर प्रकार के काम करने वाले लाखों कामगारों को लाभ मिलेगा। बता दें कि यह नई दर एक अक्टूबर से प्रभावी हो चुकी है। ऐसे में पहले जहाँ अकुशल श्रमिकों को रोजाना तीन सौ अट्ठासी रुपए मिलते थे, उन्हें अब तीन सौ पंचानवे रुपए रोजाना मिलेंगे। स्वीपर, मिस्त्री, क्लीनर, खलासी को भी यही पैसा मिलेगा। वहीं मार्कर की न्यूनतम मजदूरी चार सौ नवासी के बदले अब चार सौ अंठानवे हो गई है। इसी तरह अन्य मजदूरों के न्यूनतम मजदूरी दर भी वृद्धि हुई है। एक दशमलव एक शून्य लाख शिक्षकों की बहाली पर तेजस्वी यादव का बड़ा बयान। बिहार शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण के तहत बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से एक दशमलव एक शून्य लाख पदों पर शिक्षकों की बहाली के लिए परीक्षा आयोजित की जाएगी। वहीं अब इस पर बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर अपनी खुशी जाहिर की गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि नेक इरादे पूरे होते वादे, अवसरों, तत्परता और युक्तियों की सरकार, भर्तियों, रिक्तियों, नियुक्तियों की आपन सरकार, नौकरियों व रोजगार सृजन के लिए एकदम तैयार आपकी अपनी महागठबंधन की बिहार सरकार। उन्होंने कहा कि हो जाइए तैयार, शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण में भी होगी लाखों पदों की बहाली। जेडीयू का बीसवां स्थापना दिवस आज, ललन सिंह ने दी बधाई। आज यानी कि 30 अक्टूबर को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू का बीसवां स्थापना दिवस है। ऐसे में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर पार्टी के सभी नेताओं और कार्यकर्ताओं को बधाई दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि जनता दल यूनाइटेड के बीसवें स्थापना दिवस के शुभ अवसर पर बिहार व देश भर के कार्यकर्ता साथियों एवं आदरणीय नेता नीतीश कुमार को हृदय से बधाई व आभार। सब मिलकर सामाजिक न्याय के साथ विकास को सुनिश्चित करते हुए त्वरित गति से बिहार को विकसित प्रदेश बनाकर रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जेडीयू का स्थापना 30 अक्टूबर 2003 को हुआ था। शिक्षक भर्ती में दूसरे राज्यों को मौका देने पर भड़के मांझी ने सीएम नीतीश पर लगाया आरोप। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हम के संरक्षक जीतन राम मांझी के द्वारा शिक्षक भर्ती में दूसरे राज्यों को मौका देने पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर एक बार फिर से हमला बोला गया है। उन्होंने नीतीश कुमार पर सौदा करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के द्वारा बिहार शिक्षक भर्ती में यूपी और दूसरे राज्यों के युवाओं को इसलिए मौका दिया गया ताकि इसी बहाने वह उन राज्यों में अपनी पार्टी का विस्तार कर सके।
बता दें कि जीतन राम Manjhi के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि उत्तर प्रदेश के जेडीयू नेताओं के नीतीश जी से मुलाकात और संगठन विस्तार की बात ने साबित कर दिया कि शिक्षक नियुक्ति परिणाम में अन्य राज्यों के लोगों के चयन के बहाने जदयू उन राज्यों में अपना विस्तार चाहती है। फूलपुर की लालच के लिए बिहारियों के भविष्य के साथ सौदा करना दुर्भाग्यपूर्ण है। सारण लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने पर तेज प्रताप यादव का बयान। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और बिहार सरकार में वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा छपरा में भरत मिलन चौक पर धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ के कार्यालय का उद्घाटन करने के बाद और भरत मिलाप समारोह में शामिल होने के बाद मीडिया के द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब देते हुए सारण लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने पर अपना बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि हमारा लक्ष्य है कि 2024 और 2025 के चुनाव में अपने झंडे को बुलंद करें, जिसके लिए हम लोग लगातार कार्य कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं तो अभी मंत्री हूँ, समय आने पर जरूर फाइट किया जाएगा। पब्लिक की डिमांड होगी तो अच्छे अच्छे नेता उभर जाते हैं। भारतीय टीम की बड़ी कमी का रोहित शर्मा ने किया खुलासा। बीते दिन विश्व कप 2023 के उनतीसवें मुकाबले में भारत और इंग्लैंड के बीच मुकाबला खेला गया, जिसमें भारत ने इंग्लैंड को 100 रन से मात देते हुए अपने जीत का सिलसिला जारी रखा है। बता दें कि भारत ने अब तक विश्व कप 2023 में कुल छह मैच खेले हैं और इन सभी मैचों में जीत भी हासिल की है। वहीं अब इस जीत के बाद भी भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा के द्वारा टीम की एक बड़ी कमी का खुलासा किया गया है। उन्होंने कहा कि मेरे ख्याल से यह वो मैच रहा जहां हमने अपनी क्षमता दिखाई। सभी अनुभवी खिलाड़ियों ने सही समय पर अपनी जिम्मेदारी निभाकर हमें जीत दिलाई। देखते हैं कि टूर्नामेंट हमारे लिए कैसा बीतता है। पहले पांच मैचों में लक्ष्य का पीछा करना था, लेकिन इस मैच में पहले बल्लेबाजी करनी पड़ी। हमारे लिए चुनौतीपूर्ण रहा। हम जानते थे कि पिच में कुछ है और हमारी गेंदबाजी में अनुभव है, इसलिए हम एक सम्मानजनक स्कोर बनाना चाहते थे। उन्होंने कहा कि हमने बल्ले से अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। पहले पावर प्ले में तीन विकेट गंवाए, जो कि आदर्श स्थिति नहीं थी। आपको फिर लंबी साझेदारी की जरूरत होती है, जो हमने की, मगर फिर हमने विकेट गंवाए, जिसमें मेरा विकेट शामिल रहा। मेरे ख्याल से हमने तीस रन कम बनाए। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव एक नौ रुपए प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव नौ एक रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव शून्य आठ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात चार रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, राज्य के 306 D.El.Ed कॉलेजों में कितने सीटों पर नामांकन के लिए आवेदन की शुरुआत हुई है? ऑप्शन ए चौबीस हजार, ऑप्शन बी बाईस हजार, ऑप्शन सी तीस हजार, ऑप्शन डी अट्ठाईस हजार।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चौबीस हजार। अगला सवाल, राज्य में डेंगू के बीते दिन रविवार को कितने नए मरीज मिले? ऑप्शन ए 255, ऑप्शन बी 300, ऑप्शन सी 355, ऑप्शन डी 400। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 355। अगला सवाल, भारत ने अब तक विश्व कप 2023 में कुल कितने मैच खेले हैं? ऑप्शन ए 5, ऑप्शन बी 7, ऑप्शन सी 6, ऑप्शन डी 8। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 6। अगला सवाल, जेडीयू का स्थापना कब हुआ था? ऑप्शन ए 30 अक्टूबर 2002, ऑप्शन बी 30 अक्टूबर 2003, ऑप्शन सी 30 अक्टूबर 2004, ऑप्शन डी 30 अक्टूबर 2005। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 30 अक्टूबर 2003। अगला सवाल, Supreme Court में Bihar BEd अभ्यर्थियों की रीट याचिका पर कब सुनवाई होगी? ऑप्शन ए 1 नवंबर 2023, ऑप्शन बी 5 नवंबर 2023, ऑप्शन सी 7 नवंबर 2023, ऑप्शन डी 3 नवंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 3 नवंबर 2023। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सतीश कुमार, मोहम्मद फहीम, डिम्पल कुमारी, मोहम्मद सकीर हुसैन, खुशी शर्मा, अजीत, मुटुर रंगीला, अमित, अंकुश राज, मोहम्मद अफजल मंसूरी, रवि कुमार राम, रविशंकर, विजय कुमार दास, गुड़िया कुमारी मौर्य, विनाश शर्मा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार बिना किसी सूचना के स्कूल से गायब रहने वाले छात्रों पर कार्रवाई करते हुए उनके नाम को स्कूल से काटना कितना सही है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।